आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल सा और टेस्टी nashta, झटपट से बनके तैयार हो जाएगा। बच्चों को लंच बॉक्स में आप दे सकते हैं, शाम को इवनिंग स्नैक्स के रूप में इसे बना सकते हैं। जब भी छोटी मोटी भूख लगे आप इसे बनाकर बच्चों को दे सकते हैं या घर में बना के आप भी बड़े खा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है ये 1.5 कप गेहूं का आटा। इस नाश्ते को हम गेहूं के आटे से ही बनाने वाले हैं। और यहाँ पे मैंने लिए हैं 2 बड़ी साइज़ के उबले हुए आलू, जिन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब यहाँ पे ले लेंगे हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच इसमें हम कच्चा जीरा डाल देंगे। बिल्कुल ज़रा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे ताकि इसमें कलर अच्छा आएगा। आधा चम्मच मैंने इसमें लिया है चिली फ्लेक्स, आप लाल मिर्च का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। बहुत ज़रा सा मैंने इसमें गरम मसाला डाला है, इसका फ्लेवर भी नाश्ते में बहुत ही अच्छा आएगा। और ये मैंने आधा चम्मच डाल दिया है इसमें पिज़्ज़ा सीजनिंग। पिज़्ज़ा सीजनिंग डालने से भी इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे और हरा धनिया डाल देंगे। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ 2 चीज़ स्लाइस। अगर आपके पास चीज़ क्यूब हो तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। चीज़ स्लाइसेस को मैंने इस तरीके से टुकड़ों में काट के और इस ग्रेट कर लेंगे। चीज़ डालने से ये nashta बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। बच्चों को चीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। अब सारे चीज़ को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इसका हमें एक सॉफ्ट सा आटा लगा के तैयार करना है। हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। अच्छी तरीके से मसलते हुए सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। ये सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मसल लिया है। अब इसमें हम ज़रूरत के अनुसार पानी डाल के इसका अच्छा सा आटा गूँथ लेंगे। जैसे रोटियों का आटा हम गूँथते हैं, बिल्कुल उसी तरीके का हमें आटा तैयार कर लेना है। ये देखिए अच्छे से मैंने आटा लगा लिया है, न ज़्यादा सॉफ्ट है और न ही ज़्यादा टाइट। अब इसमें थोड़ा सा तेल डाल के इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे। तेल डालकर हल्का सा चिकना कर लेने से ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और ये हाथों पे नहीं चिपकेगा। अब अच्छे से मैंने इसे मसल लिया है। अब इसके हम 2 पोर्शन कर लेते हैं। 2 बड़ी बड़ी लोइयां मैंने इसकी बना ली हैं। इस तरीके से 2 लोइयां बना के मैंने तैयार की है। अब इसे हम बेल लेंगे। इसे हमें बड़ा सा बेलना है। हम इसे बड़ी साइज़ का बेल लेंगे, लेकिन इसे बिल्कुल पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा हमें ये मोटा ही रखना है। अब पिज़्ज़ा कटर या चाकू की सहायता से हम इसके चौकोर पीसेस कट कर लेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई से भी शेप इसे दे सकते हैं। मैं इन्हें चौकोर शेप दे रही हूँ। साइड से जो एक्स्ट्रा है उसे निकाल कर फिर से बेल कर ऐसे पीसेस तैयार कर लेंगे। ये सारे पीसेस मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इन्हें तेल में फ्राई कर लेंगे। बहुत ही कम तेल में हम इन्हें फ्राई करने वाले हैं। डीप फ्राई ये nashta नहीं होगा। हेल्दी होने के साथ साथ ये nashta बहुत टेस्टी भी है, बच्चों को पसंद आएगा क्योंकि हमने इसमें आलू डाले हैं, चीज़ डाला है, पिज़्ज़ा सीजनिंग डाला है। टेस्ट में ये nashta बहुत ही अच्छा लगेगा। हल्का सा ब्राउन होने पर उलट पुलट करके हम इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए अच्छा कलर इस नाश्ते का आ गया है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही हमें इन्हें फ्राई करना है, लो फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई नहीं करेंगे। जिस तरीके से हम पूड़ियाँ फ्राई करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इन्हें फ्राई कर लेना है।
इसी तरीके से सारे नाश्ते को हम फ्राई कर लेंगे। मैंने 2 बैचेस में ये फ्राई करके निकाल लिए हैं। देखिए ये हमारा चटपटा सा इजी स्नैक्स बनके तैयार है। बच्चों को छोटी मोटी भूख में आप ये दे सकते हैं, सुबह लंच बॉक्स में बनाकर दे सकते हैं। सॉस, चटनी या चाय के साथ ये नाश्ता आप सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।